नमस्कार, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है ब्लड कोगुलेशन या फिर ब्लड क्लॉटिंग भी इसको बोल देते हैं या ब्लड मतलब रक्त का थक्का इसको बोलते हैं। सो, रक्त का धक्का पढ़ने से पहले या फिर ब्लड क्लॉटिंग पढ़ने से पहले हमें पता होना चाहिए ब्लड क्या होता है या फिर रक्त क्या होता है, क्योंकि जब हम किसी चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें पता होना चाहिए। जब हम उसका प्रोसेस पढ़ रहे हैं तो प्रोसेस हमें समझ में तो तभी आएगा जब हमें पता होगा कि ब्लड होता क्या है, है ना, इसमें क्या क्या पाया जाता है, इसमें क्या होता है, किस टाइप का होता है, तभी हम उसके प्रोसेस के बारे में जान पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्लड के बारे में। तो ब्लड क्या होता है? Blood is a connective tissue. Blood क्या है बच्चा? ब्लड कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसमें कि प्लाज्मा पाए जाते हैं, ब्लड सेल्स पाए जाते हैं। अगर हम इनऑर्गेनिक तत्वों की बात करते हैं तो इसमें sodium, potassium, calcium ion, magnesium, phosphorus और कॉपर इसमें पाए जाते हैं। फिजियोलॉजी में अगर आप इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके पेपर से, अगर हम बात करते हैं दो नंबर के, पाँच नंबर के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं ब्लड कोगुलेशन या ब्लड क्लॉटिंग के ऊपर, ठीक है। सो अगर हम तो फिजियोलॉजी में हम फंक्शन के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं। तो अगर हम ब्लड के फंक्शन की बात करते हैं तो ये वाटर को बैलेंस करता है, बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है लंग्स में और टिश्यू कार्बन डाइऑक्साइड को देता है, ठीक है। सो हम बात करते हैं अब ब्लड के बारे में, तो आगे थोड़ा चलते हैं प्लाज्मा और सेलुलर एलिमेंट के बारे में जान लेते हैं। ब्लड में प्लाज्मा जो होता है वो 55% पाया जाता है, जबकि सेलुलर एलिमेंट जो होते हैं वो 45% पाए जाते हैं। इस सेलुलर एलिमेंट में हम बोलते हैं आरबीसी, जिसको हम एरिथ्रोसाइट्स बोलेंगे, डब्ल्यूबीसी जिसको हम ल्यूकोसाइट्स बोलेंगे, और प्लेटलेट्स जिसको हम थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं। प्लाज्मा की अगर हम बात करते हैं तो ये पेल येलो कलर का लिक्विड होता है प्लाज्मा, जिसमें कि 91.5% वाटर पाया जाता है और 7% इसमें प्रोटीन पाया जाता है। एल्बुमिन, ग्लोबिन, फाइब्रिनोजन इसमें प्रोटीन होते हैं, मुख्य प्रोटीन इसमें ये पाए जाते हैं। अगर हम आरबीसी की बात करते हैं तो हम बोलते हैं ये इसमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। 120 दिन का इसका जो लाइफ साइकिल होता है 120 दिन का होता है। अच्छा एक बात बताइए, कमेंट में लिखिएगा कि जो आरबीसी होता है उसका रेड कलर किस पिगमेंट के कारण होता है, ठीक है। सो ये काम आपका है। डब्ल्यूबीसी के बारे में बात करते हैं तो डब्ल्यूबीसी हम बोलते हैं कि डब्ल्यूबीसी एक इम्पोर्टेंट सेल है जिसकी हम बोलते हैं कि आपका 10 से 13 दिन का इसका लाइफ साइकिल होता है। ये कलरलेस होती हैं। कैसी होती हैं? डब्ल्यूबीसी कलरलेस होती हैं। टू टाइप्स की पाई जाती हैं, ग्रेनुलोसाइट और एग्रेनुलोसाइट्स, ठीक है। फिर इसके भी सब डिविजन्स होते हैं, इसके बारे में हम ज़्यादा बात अभी नहीं करेंगे। सो, अभी हम बात करेंगे फिर प्लेटलेट्स की, तो इसमें हम बोलते हैं कि ये जो होते हैं लार्ज सेल्स होती हैं जो कि ब्लड क्लॉटिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं, बहुत ज़्यादा ही हेल्प करती हैं आपके ब्लड clotting के अंतर्गत, ठीक है। अच्छा, आ, कोई व्यक्ति होता है, मान लो कोई व्यक्ति है आयुर्वेद के नियमों का पालन कर रहा है, स्वस्थ है बिल्कुल, ठीक है, और योगा करता है, सही है बिल्कुल, तो उसमें आरबीसी और जो प्लेटलेट्स होंगी वो इनएक्टिव फॉर्म में रहेंगी, ठीक है। पर जैसी एक व्यक्ति है, ठीक है, वो बीमार हो जाता है, उनमें कोई इन्फेक्शन फैल जाता है, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन का और आंसर दीजिएगा कि जो डब्ल्यूबीसी है, जब किसी व्यक्ति के शरीर में इन्फेक्शन फैल जाएगा, ठीक है, कोई व्यक्ति इन्फेक्टेड हो गया है, तो जो डब्ल्यूबीसी काउंट है वो बढ़ा हुआ आएगा या घटा हुआ है? इसका आंसर आप मुझे दीजिएगा। सो, बात करते हैं डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। अब हमने बोला कोई इन्फेक्शन बॉडी में फैल गया है तो ये अपने इनएक्टिव से एक्टिव फॉर्म में आ जाती है, जिसको भी हमें ब्लड clotting में पढ़ना होता है। सो, पता चल गया, इन खासकर प्लेटलेट्स, इनका तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है ब्लड clotting में। आगे चलते हैं। अरे हम्म सो ब्लड कोगुलेशन की बात करते हैं। ब्लड कोगुलेशन में जब हम बात करते हैं तो इसको हम हेमोस्टेटिस बोलेंगे, ठीक है। हेमोस्टेटिस का मतलब ही होता है कि ब्लड को रोकना, ब्लीडिंग को कैसे रोकें, उसका ही मतलब हेमोस्टेटिस होता है या ब्लड कोगुलेशन होता है, समझे। जो कि हम बोलते हैं तीन प्रोसेस में करते हैं, तीन स्टेज में या तीन प्रोसेस होते हैं इसका, थ्री स्टेज में ये कंप्लीट होता है हेमोस्टेटिस, ठीक है। पहला होता है वेस्कुलर स्पैम, फिर होता है प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन, फिर आता है आपका ब्लड कोगुलेशन। वेस्कुलर स्पैम की बात करते हैं, देखिए आपको चोट लगी, थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। आ ये आपकी सिंपल वेंस में रेड ब्लड सेल बह रही, मतलब R B C W B सब सही से बह रहा था, सब सही था। आपको कोई कट लग गया, मानो यहाँ पे कोई कट लग गया, तो अब यहाँ पे ये आपका चोट लग गई। सो ये जो एरिया है ना, ये जो एरिया है इसको कम करना होगा, नहीं तो ब्लड निकले जा रहा है, निकले जा रहा है। सो इधर देखिएगा, अब ये जो एरिया है इसको हमने कम कर दिया, देखो इतना सारा मुखड़ा हुआ था इसका, अब हमने इस एरिया को कम कर दिया। सो हम तो जब इस एरिया को कम किया तो उसको ही बोलेंगे वेस्कुलर स्पैम। जो मसल थी वहाँ की, जो वहाँ की मसल्स थी, जो वहाँ की मसल थी, वो उनका क्या हुआ, वो वो कंस्ट्रक्शन करने लगी, ठीक है, और जो एरिया था, ठीक है, वो घटा वहाँ का, और आपका जो ब्लड जो हो रहा था फ्लो वो रिड्यूस हुआ, ठीक है, जहाँ पे चोट लगी थी वहाँ पे, ठीक है। ये हुई आपकी फर्स्ट प्रोसेस, मतलब जो चोट लगी थी वहाँ पे जो मसल्स थी, जो एरिया था वो कम हुआ, ठीक है। सेकेंड आता है प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन।
आपको पता है सबसे ज़्यादा जो मृत्यु का कारण होता है, ठीक है, जो हम जो आपका हम ब्लड कोगुलेशन पढ़ रहे हैं या यो आपका हेमोस्टेटिस पढ़ रहे हैं, वो क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मृत्यु का कारण होता है ना, सड़क दुर्घटना में हम बोलते हैं कि सड़क दुर्घटना हुई, एक एक्सीडेंट हुआ और सडनली डेथ हो गई। क्यों हो गई डेथ? क्योंकि आपका सबसे बड़ा कारण है ब्लड लॉस हो गया। ब्लड के द्वारा ही तो बॉडी में आधे से ज़्यादा वर्क हो रहे हैं, ऑक्सीजन का ट्रांसफर उससे इतना बड़ा काम है, है ना। आपका बैक्टीरिया से बचाती है डब्ल्यूबीसी, अगर हम बात करते हैं वायरस बैक्टीरिया, इनसे प्रोटेक्ट करती है हमारी बॉडी को, ठीक है। और आपका वाटर बैलेंस बनाए रखती है, बॉडी टेम्परेचर बनाए रखती है, ठीक है। कई सारे आपका ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक तत्व हमारी ब्लड में पाए जाते हैं, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें ब्लड के तो हैं काम, ठीक है। सो अब सड़क दुर्घटना हुई, ठीक है, आपका ब्लड लॉस हुआ, हाइपोवोलेमिक कंडीशन हुई, शॉक हुआ और आपका हार्ट काम करना बंद कर दिया और सडनली आपकी डेथ हो गई। सो ब्लड लॉस एक बहुत बड़ा मुद्दा है, इसलिए हम ब्लड क्लॉटिंग पढ़ रहे हैं, ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये फिजियोलॉजी का। सो प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन की बात करते हैं। अब इसमें क्या होगा, पहले वाली प्रोसेस में क्या हुआ, पहले वाली प्रोसेस में हमने एरिया घटा दिया, दूसरे प्रोसेस में हम क्या करेंगे, अब मैंने बोला था, मैंने आपको आगे बताया कि आपका जो प्लेटलेट आपका है वो इनएक्टिव फॉर्म में थी, अब वो एक्टिव फॉर्म में आ जाएँगे। एक्टिव फॉर्म में ही, इसमें थोड़ा ड्राइंग मेरी अच्छी नहीं बन रही है, सॉरी, ठीक है। सो ये एक्टिव फॉर्म में आ गई। अब ये एक्टिव फॉर्म में जैसी आ जाएँगे तो सोचिए आपकी यहाँ पे इंजरी हुई थी, ठीक है, यहाँ पे आपको चोट लगी, सो यहाँ पे ये एक्टिव फॉर्म में आ गई। सो एक्टिव फॉर्म में आकर के यहाँ पे जैसी इकट्ठी हुई तो कुछ, कुछ समय के लिए जो यहाँ पे अगर, अगर माइनर इंजुरी है सो आपका जो ब्लड ब्लीडिंग है वो रुक जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। अगर आपका कोई मेजर हुई है, मेजर चोट लगी आपको, ठीक है, सो मेजर इंजरी हुई है तो आपका हम बोलेंगे ये जो आपका प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन है इससे आगे प्रोसेस बढ़ेगी, नहीं तो यहीं पे प्रोसेस रुक जाती है कोई छोटी मोटी चोट लगी है तो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जैसी ये प्लेटलेट एक्टिव होंगी, डब्ल्यूबीसी एक्टिव होंगी, तो यहाँ पे एक अपने आप ही धक्का सा बन जाएगा, ठीक है। आगे की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोसेस। अच्छा, एक ऐसी बीमारी का नाम बताइए जिसमें जो ब्लड क्लॉटिंग है या ब्लड कोगुलेशन जो है वो प्रोसेस नहीं हो पाती है, वो रुक जाती है, ब्लड क्लॉट होता ही नहीं है। इस बीमारी का मुझे आप नाम कमेंट में कर लिख के बताएंगे, ठीक है। सो ब्लड कोगुलेशन की बात करते हैं। सो ये बहुत ही ज़्यादा important third most important step है आपका, ठीक है।
हेमोस्टेटिस का। और इसमें हम बोलते हैं कि ये पंद्रह स्टार्ट होता है, ये पंद्रह सेकेंड बाद, जब आपको चोट लगी उसके पंद्रह सेकेंड बाद ये स्टार्ट होता है। और इसमें हम बोलते हैं कि इसमें केमिकल फैक्टर की रिक्वायरमेंट होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, क्लॉटिंग फैक्टर भी बोल देते हैं, जो कि दो नंबर या पाँच नंबर का क्वेश्चन बनता ही बनता है आपका, ठीक है। सो इसमें हम रिक्वायर्ड होती है आपका फैक्टर की, क्लॉटिंग फैक्टर, ठीक है, जो कि क्लॉटिंग फैक्टर प्रेजेंट कहाँ होते हैं, प्लाज्मा में प्रेजेंट होते हैं, जो कि प्रोटीन के बने हुए होते हैं, ठीक है। और ये एक्टिव होते हैं जहाँ पे आपकी चोट लगती है उसके पंद्रह मिनट बाद। सो क्लॉटिंग फैक्टर हैं आपके ये, ठीक है, ये आपको इसी सीक्वेंस में याद करने हैं, ठीक है, एक मिनट, ये आपको इसी सीक्वेंस में याद करने हैं, आप इन्हें ऊपर नीचे करके याद नहीं कर सकते, आपको इसी सीक्वेंस में याद करने हैं, ठीक है, बिल्कुल यही सीक्वेंस आपको रखना है। Fibrinogen, prothrombin, fibrinogen, prothrombin, thrombin, calcium ion, ठीक है, प्रोएक्सिल रेन, ठीक है, इसका कोई नेम नहीं बताया है, सीरम प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, प्रोक्रेंटिव, सॉरी, आपका क्रिसमस फैक्टर हो गया, ठीक है, स्टुअर्ट फैक्टर हो गया, ठीक है, एंटी हीमोफिलिक फैक्टर हो गया, हैगमैन फैक्टर हो गया, ठीक है, और फाइब्रिन हो गया। सो, ये आपके क्लॉटिंग फैक्टर है, ये आपको एज इट इज़ लर्न होनी ही चाहिए, हर हाल में लर्न होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं ब्लड कोगुलेशन के प्रोसेस की, ठीक है। जब हम इस प्रोसेस की बात करते हैं, सो आपका टू टाइप की होती हैं, एक होती है इंटेंसिव, एक होता है एक्सटेंसिव, ठीक है। इन इंटेंसिव क्या होता है, हम बोलते हैं जब प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं प्लाज्मा, ठीक है, जो हम बोलेंगे कि thromboplastin present in the plasma, in the is called intensive. और थ्रोम्बोप्लास्टिन जब प्रेजेंट होगी आपका टिश्यू की सरफेस पे, टिश्यू की सरफेस पे, तो हम बोलेंगे उसको एक्सटेंसिव, ठीक है। सो आपका इंस्टें जो आपका इंटेंसिव जो प्रोसेस है वो उस वो कैसे स्टार्ट होगी, सबसे पहले आपका फैक्टर नंबर थर्टीन जो है, फैक्टर नंबर थर्टीन जो है आपका वो थर्टीन ए में कन्वर्टेड होगा। थर्टीन ए फैक्टर जैसे ही एक्टिव हुआ, सो आपका ट्वेल्व ट्वेल्व को एक्टिव करेगा, ट्वेल्व ट्वेल्व ए को एक्टिव करेगा, फिर ट्वेल्व ए फैक्टर जब एक्टिव हुआ तो वो इलेवन फैक्टर को एक्टिव करेगा, इलेवन इलेवन ए को एक्टिव करेगा, इलेवन ए फैक्टर जो है वो टेन वाले फैक्टर को एक्टिव करेगा, टेन वाला फैक्टर टेन ए को एक्टिव करेगा। अब आप बोल रहे हैं कि चलो टिश्यू है, तो देखो मैं इसको थोड़ा सा क्लियर करना चाहूँगी बच्चा। देखो हमने बोला इंटेंसिव और एक्सटेंसिव।
इंटेंसिव में हम बोलेंगे आपको चोट लगी, ये लगी आपको चोट, ठीक है, ये कट लगा हुआ है बीच में, ठीक है, ये आपको चोट लगी, चोट लगने के बाद अगर हम बोलेंगे मेजर डैमेज, मतलब अगर मेजर चोट लगी है कोई, सो आपका ये वाली प्रोसेस होगी डीप। अगर कहते हैं ना थोड़ी बहुत ही चोट लगी तो एक्सटेंसिव वाली होगी, ठीक है, मतलब टिश्यू, टिश्यू अगर डैमेज हुआ है तो एक्सटेंसिव वाली होगी। अगर हम बोलेंगे कि अंदर की और भी सेल्स डैमेज हुई हैं, ठीक है, सरफेस अंदर की डैमेज हुई तो एक्सटें-, इंस्टेंसिव प्रोसेस होगी, ठीक है, क्लियर है। अब आप बोलोगे कि जो थर्टीन फैक्टर है वो किससे एक्टिव हुआ, देखो बच्चा जब चोट लगी सो प्रोसेस तो चल ही रहा है, पर जब ये जो सेल है तब ये जब आपका वेस्कुलर स्पैम हुआ था, बॉडी जो प्रोसेस हुई थी, तो उस प्रोसेस में क्या हुआ, कुछ केमिकल भी निकले, कुछ केमिकल रिलीज हुए। जैसे केमिकल रिलीज हुए वो थर्टीन वाले फैक्टर को एक्टिव करेंगे, थर्टीन फैक्टर थर्टीन ए को एक्टिव करेगा, फिर ट्वेल्व ए, ट्वेल्व, ट्वेल्व ए को एक्टिव करेगा, ठीक है, फिर ट्वेल्व ए फैक्टर जो है वो इलेवन को एक्टिव करेगा, इलेवन ए टेन ए को। फिर यहाँ से ये जो स्टार्ट होती है वो कॉमन, कॉमन प्रोसेस होती है, दोनों की कॉमन प्रोसेस होगी, ठीक है। इंटेंसिव और एक्सटेंसिव दोनों की कॉमन प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट हो जाती है। जो टेनवा फैक्टर होता है वो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्टेड करेगा, जो थ्रोम्बिन जो है वो आपका फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्टेड करेगा, और देन फाइब्रिन जो है वो क्लोट का निर्माण करेगा, उससे क्लोट बन जाएगा, फाइब्रिन क्लोट इसे बोलेंगे। ये रही आपकी पूरी प्रोसेस, ठीक है, ये रही पूरी प्रोसेस, ये रहा आपका स्टेबल फाइब्रिन क्लोट बन गया यहाँ पे आपका, ठीक है। अब red and white blood cells and platelets क्या होंगी, ट्रैप्ड हो जाएंगी। जैसे ट्रैप्ड होंगी आपका एक नेटवर्क बन जाएगा फाइब्रिन का, जिस नेटवर्क को हम बोलेंगे क्लोट, ठीक है। ये आपका प्लेटलेट्स हो गई, W B C, R B C, ठीक है, और ये फाइब्रिन के, ये फाइब्रिन जो होते हैं इस टाइप के, ये इस टाइप के, अब ये क्या है, एक दूसरे को उलझाएंगी, ये इसमें उलझने लगेंगी, और यहाँ पे क्या बन गया, ये क्लॉट बन गया, ठीक है। सो ये आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। यहाँ से क्लॉटिंग फैक्टर आपका बिल्कुल ऐसी जैसे, जैसे ये वाले वाला जैसे आपका क्लॉट जमा, ये प्रोसेस रुक जाएगी आपकी, और फिर बाद में आपका रक्त का झक्का बन जाएगा। सो यहाँ पे पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। धन्यवाद, थैंक यू।